पश्यमंगाल में चुनाओं को लेकर आए दिन तमाम पार्टियों की और से बयानबाजी का दोर जारी है। हाली में टी-एमसी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए विशाली डालमिया का बयान सामने आ है। टालमिया ने टी-एमसी पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि मैं टी-एमसी में रही हूं मुझे पता है वहां कितने घोटाले होते हैं। वहां कोई काम सरकार में रहते हुए नहीं कराए गया है। साथी उन्होंने कहा कि हमारे ग्रियमंत्रिया अमिच्छा का जो नारा है अब की बार 200 पार वो जरूर पूरा होगा। अमिच्छा जी बोले हैं इस बार 200 पार वैसे ही होगा और बहुत आगे जाएगी बीजेपी। चाहते हैं इसलों को देंट को ने सबहु म् petroleum ने जहिए ने सब्सक्राइब। अब कि ने देखा वो प्राशायनन थार पीपलीक के व्य स्क्राउब नेंड़ार ना अंफन में मिलाने लॉक्डाउन में मिला ना कुछ भी नहीं मिला तो मैं मुए तो देख चुकी हूँ कि जो अंदर में कैसे क्या घोटाला चल रहा था तो इसलिए मैं तो ऊप गई थी यहां मैं डिरेक्टली बाद भी की तो टीमसी का यह पसंद नहीं आया तो बहुत अच्छा हुआ और अभी मैं बीजेपी में आगी हूँ और मैं खुश हूँ कि यहां पे आके मैं पबली के लिए काम कर पाऊंगा